नमस्कार, cnews bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है न्यूज बुलेटिन में। इस बुलेटिन में पहले बात करेंगे भोपाल की, जहां भोपाल लोकायुक्त में लगी आग को लेकर उमंग सरकार ने की जांच की मांग। आगे बात होगी हरदोई की, जहां आनंद धाम में कथा रास लीला के समापन के बाद विशाल भंडारे का किया गया आयोजन। साथ ही आगे चर्चा होगी महाराजगंज की, जहां बैटवलिया में चुनावी जनसभा को सुबह सपा राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने किया संबोधित। और भी तमाम खबरों पर आइए करते हैं विस्तार से चर्चा।
भोपाल लोकायुक्त में लगी आग को लेकर उमंग सरकार ने जांच की मांग की है। दूसरी ओर भाजपा प्रवक्ता अजय यादव का कहना है कि भोपाल लोकायुक्त में लगी आग आपको लेकर congress नेता बना रही है। लोकायुक्त कार्यालय विज्ञप्ति जारी होने ने उन्हें बताया कि किसी भी प्रकार की कोई क्षति नहीं हुई है, बावजूद इसके congress के मुद्दे इस बात को मुर्दा बना रही है। congress के पास कोई और काम नहीं है।
उमंग सिंघार जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी देते हुए बताया है कि जो उज्जैन में सिंहस्थ मामला था, तो लोकायुक्त में जो आग लगी है, हो सकता है कि उसके दस्तावेज जलाने की।
देखिए, congress पार्टी और उनके नेता लगातार एक नकारा विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं। जिस तरह से लोकायुक्त कार्यालय में आग लगी और मामले में स्पष्ट तौर पर आ चुका है कि केवल कचरे में अनुपयोगी सामान पर आग लगी थी, किसी भी तरह के कोई दस्तावेज, किसी भी तरह के जांच से संबंधित कोई कागजात इस मामले में ना नष्ट हुए हैं ना किसी तरह से प्रभावित हुए हैं। ऐसे में उमंग सिंघार जैसे नेता द्वारा इस तरह की बात करना एक गैर जिम्मेदारीपूर्ण बर्ताव दिखाता है। इसी वजह से congress पार्टी प्रदेश के जनता के बीच में अपनी अपनी जमीन खो चुकी है और मध्य प्रदेश में एक गंभीर विपक्ष की भूमिका भी नहीं निभा पा रही है। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी सरकार लगातार भ्रष्टाचार के मामलों में जीरो टॉलरेंस की नीति अपना रही है और तमाम मामलों में जो शिकायतें प्राप्त हुई उन पर जांच के आदेश भी सरकार के द्वारा ही करवाए गए हैं।
भोपाल से cnews संवाददाता मनीष की रिपोर्ट। डोंबिवली कल्याणशील रोड के किनारे नेकानी पाड़ा बस स्टॉप के पीछे पाँच एकड़ जमीन पर बिल्डर द्वारा कब्जा करने की चौंकाने वाली घटना सामने आई है। ये जगह किसान वासुदेव पाटिल की है। भूमिपुत्र ने चेतावनी दी है कि अगर बिल्डर ने इस जगह पर अतिक्रमण किया तो भूमिपुत्र इसका विरोध करेगा। इस जगह पर पाटिल का पुश्तैनी कब्जा है। कल शाम सात बजे बिल्डर ने यहां घुसने की कोशिश की। वो अपने एक साथी के साथ निजी अंगरक्षक लेकर आए थे। इस दौरान पुलिस ने भी मौका मुआयना किया। पाटिल ने आरोप लगाया कि मामले में निजी बिल्डर की घुसपैठ को पुलिस का समर्थन प्राप्त है।
नमस्कार, मी गजानन पाटील, स्थानिक भूमिपुत्र सामाजिक कार्यकर्ता आहे. आमच्या आजच असं लक्षात आले की मौजे गोळिवली येथील महसूल क्षेत्रामधील मौजे आजदेगाव येथील राहणारे भूमिपुत्र बांधव आपले वासुदेव बाळाराम पाटील व त्यांचे कुटुंबियांचे असलेली कब्जे वय वहिवाटीची आणि खाजगी जमीन सर्वे क्रमांक एकोणऐंशीचा तीन ह्या ही जमीन त्यांची वडिलोपार्जित कब्जे वहिवाटीची असून ते ह्या ठिकाणी अनेक वर्षापासून त्यांचा कब्जा वह वही वहिवाट आहे.
परंतु आमच्या त्यांनी असं निदर्शन आणून दिलं की काल रोजी एक संबंधित बिल्डर, परप्रांतीय बिल्डर पोलिसांचा आधार घेऊन आणि काही खाजगी बाउन्सर घेऊन त्यांच्यावर हुकुमशाहीने आणि ज जबरदस्तीने ह्या जागेवर कब्जा करण्याचा प्रयत्न करत होते. माझी पोलीस प्रशासनाला विनंती आहे की अपुऱ्या माहितीच्या आधारावर किंवा खोट्या माहितीच्या आधारावर कोणत्याही पक्षकारांची बाजू न घेता।
माझं नाव वंदना वासुदेव पाटील. मी उभी असलेली ही जमीन आमची वडिलोपार्जित जमीन आहे. इथे काही परप्रांतीय येऊन आमच्या जमिनीवर स्वतःचा हक्क दाखवत असतील तर आम्ही भूमिपुत्र हा हे सहन कदापि हा त्रास सहन करणार नाही. कारण ही जमीन आम्ही पूर्वी शेतो शेती लावत होतो या जमिनीत. ही शेतजमीन आहे आमची आणि ही आमचीच आहे. कुठलाही बिल्डर इथे येऊन किंवा परप्रांतीय येऊन आमच्या जमिनीवर हक्क दाखवला तर आम्ही हे कदापि सहन करणार नाही, कारण आम्ही इथले जन्मतः भूमिपुत्र आहोत आणि ही जमीन आमच्याच नावावर आहे. आमचे आम्ही ते कागदपत्रही आमच्या नावावर आहेत. कोणाचाही इथे आम्ही अरेरावी सहन करणार नाही.
सुरुवात करतो.
कशासाठी विरोध आहे साहेब तुमचा आणि कशासाठी जमले?
आम्ही मी वासुदेव बाबाराम पाटील, आम्ही इथले मूळचे भूमिपुत्र. ही आमची जागा आहे. जागा ही एकोणऐंशीच्या तीनमधली आमची ही जागा आहे. इथे बाहेरचे परप्रांतीय बारसकर म्हणून इथे ही आम्हाला काल आम्ही निदर्शनास आले का ते आम्हाला इथल्या जागेवर बाहेरची लोकं आणून, पोलीस आणून, आम्हाला बाउन्सर आणून आम्हाला इथे हाकवण्याचा प्रयत्न करतो, पण आम्ही त्यांना जुमानलं नाही, कारण का ती जमीन आमची आहे. आमची असल्यामुळे त्यांना त्यांना आम्ही हाकलून लावलं, कारण का आमची आहे का तर आम्ही आमचा न्याय हक्क मिळालाच पाहिजे. आणि हे बिल् बारसकर हे बिल्डरला जॉईंट होऊन आम्हाला दबावशाही करतात. हे दबावशाही आम्ही कधीच चालू देणार नाही, कारण का आम्ही इथला मूळचा भूमिपुत्र आणि हे आम्ही खपून घेणार नाही, कारण का ही जमीन आमचीच आहे आणि आमचीच राहणार आहे. दुसरं कोणी इथे येऊ शकत नाही, कारण का आम्ही इथेच आहे. आणि जर कमी जास्त आमच्या भगिनींना बहिणींना या गोष्टीबद्दल जर त्रास झाला तर हे जबाबदार बारसकर आणि त्यांच्या जोडीला बिल्डर आहेत ते राहतील, हे लक्षात घ्या, याची दखल घ्या आणि प्रशासनाने शासनाने पण दखल घ्यावी याची. एवढे.
डोंबिवली से सी न्यूज़ संवाददाता दीपक मोरे की रिपोर्ट। खबर हरदोई से है। यहाँ ब्लॉक बरखानी के ग्राम पंचायत मैकपुर की, जहाँ आनंद धाम में कथा रासलीला के समापन के बाद विशाल भंडारे का आयोजन किया गया। यहाँ पधारे भाजपा विधायक मानवेंद्र प्रताप सिंह उर्फ रानू भैया, मंडल अध्यक्ष ज्ञानेंद्र कुमार और अन्य भाजपा कार्यकर्ताओं और थाना अध्यक्ष रमेश चंद्र पांडे ने पुलिस बल सहित सिद्ध बाबा आनंद धाम के भंडारे का प्रसाद ग्रहण किया। यहाँ सिद्ध बाबा आनंद धाम कमेटी अध्यक्ष प्रेमदास, उपाध्यक्ष धर्मवीर सिंह, प्रबंधक रघुवीर सिंह, कोषाध्यक्ष करण राजपूत, मोहकम सिंह राणा इत्यादि लोगों ने भंडारे में सहयोग प्रदान किया। हरदोई से सी न्यूज़ संवाददाता अमित सिंह की रिपोर्ट।
खबर महाराजगंज से है। यहाँ निचलौल ब्लॉक के ग्राम बैठवलिया स्थित मनरेगा पार्क में कैबिनेट मंत्री और सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी के पक्ष में जनसभा को संबोधित करते हुए राहुल और अखिलेश बच्चे हैं ऐसा कहा। कहा हम उनके चच्चे हैं। उन्होंने कहा कि वो दोनों ऐसी में रहकर जनता और गरीबों की समस्या को क्या समझेंगे। मैं छियालीस साल से गरीबों के बीच घूमकर उनकी परेशानियों को सुन रहा हूं। उन्होंने कहा केंद्र और प्रदेश की भाजपा सरकारें गरीबों के घर को मुफ्त में रोशन करने जा रही हैं। इसकी जिम्मेदारी मुझे मिली है। मेरे पंचायती राज विभाग द्वारा गरीबों के छत पर सोलर पैनल लगाया जाएगा। सोलर पैनल की खरीद पर सरकार पचहत्तर प्रतिशत छूट दे रही है। pm modi ने इसकी शुरुआत कर दी है। उन्होंने कहा मोदी जी की सरकार लोकसभा चुनाव के बाद युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए तकनीकी शिक्षा को और बेहतर बनाने जा रही है। इसके जरिए युवा हुनरमंद बनेंगे और मोबाइल, बाइक, कूलर इत्यादि की रिपेयरिंग करके अपनी दक्षता से आत्मनिर्भर बन सकेंगे।
अखिलेश यादव कह रहे हैं अब की बार चार सौ सीटें हार, क्या कहेंगे?
देखिए, उनके पास कोई विजन तो है नहीं। हम बिजली का बिल समाप्त करने के लिए लड़ रहे हैं, हम गरीबों को आवास देने के लिए लड़ रहे हैं, हम गरीबों को रोजगार परक शिक्षा देने के लिए लड़ रहे हैं, हम महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण देने के लिए लड़ रहे हैं, हम तीन करोड़ लोगों को प्रधानमंत्री आवास देने के लिए लड़ रहे हैं। आई लोग झूठ बोलते हैं। जो राहुल जी और ये अखिलेश जी बोल रहे हैं ना, ये झूठ बोलने की मशीन है ये सब।
एक तरफ मायावती कह रही है कि ये जो राशन बट रहा है, ये राशन क्या ये अपने घर से दे रहे हैं? ये तो किसानों का राशन है।
<laughs> तई जब सरकार रहल, मायावती जी का सरकार रहल, राहुल जी का सरकार रहल, अखिलेश जी का, तो ये लोग काहे नहीं रसनवा बटना? तब तक सड़त रहे, चूहा काटत रहे, वही गोदाम में सड़ जात रहे, फेंकात रहल। यहाँ तक गरीबन के दिया था, गरीब खा के मस्त बाहन, हर हर मोदी घर घर मोदी ललकारत बाहन।
सर, राहुल गांधी कह रहे हैं चार जून को india गठबंधन की सरकार बनने जा रही है, bjp दो सौ सीटें भी नहीं ला पाई।
एक बात बताई, चार जून के जब इस टीवी स्क्रीन पर चार सौ पार जब रिजल्ट आने लगेगा तो अखिलेश जी को, राहुल जी को याद आएगा ओम प्रकाश राजभर, तब वो गाना गाएंगे, वो गाना गाएंगे कि दिल के टुकड़े टुकड़े करके मुस्करा के चल दिए, जाते जाते ये तो बता जो बता जा हम जिएंगे किसके लिए। ये गाना अखिलेश जी सब गाएंगे।
महाराजगंज से सी न्यूज़ संवाददाता अरुणेश गुप्ता के साथ मनीष कनौजिया की रिपोर्ट। खबर सूरजपुर से है। यहाँ नगर के वार्ड क्रमांक बारह में स्थित नवनिर्मित स्विमिंग पूल में रविवार देर शाम एक सात वर्षीय बालक की पानी में डूबने से मौत हो गई। बताया जा रहा है अंबिकापुर निवासी हेमंत बंसल का सात वर्षीय पुत्र नाना विश्रामपुर निवासी सुभाष गोयल के यहाँ आया था। रविवार को सुभाष गोयल का पूरा परिवार सूरजपुर नगर के अग्रसेन वार्ड में स्थित स्विमिंग पूल गया था। साथ में निहित बंसल भी परिवारजनों के साथ पूल गए थे। परिवार के लोग पानी में उतरे, वहां समर कैंप के स्विमिंग सीख रहे बच्चे भी उतरे हुए थे। मृतक निहित ने शाम छह बजे स्विमिंग पूल में छलांग लगा दी। छलांग लगाते किसी ने नहीं देखा। पूल में पानी ज्यादा होने के कारण वो डूब गया। वहीं स्विमिंग पूल में नहा रहे किसी से टकराया तो बच्चे के पूल में डूबने का पता चला। आनन फानन में उसे जिला अस्पताल ले जाया गया। जांच के बाद चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। पूरे मामले में सूरजपुर पुलिस जांच में जुट गई है।
सूरजपुर से सी न्यूज़ संवाददाता सुरेंद्र साहू की रिपोर्ट।
फिलहाल न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।